हेलो प्यारे विद्यार्थियों, हमारे इस यूट्यूब चैनल पर सभी लोगों का फिर से स्वागत है। जैसा आप सभी को पता है कि हमारा केमिस्ट्री का लेक्चर वन जो है वो सीरीज़ स्टार्ट है। कुछ दिनों तक हम लोगों ने अभी वीडियो जो है अपलोड नहीं किया था क्योंकि टेंथ और ट्वेल्थ के रिज़ल्ट आए थे तो मैं उसमें काफ़ी बिजी था। अब से कंटिन्यूसली आपको वीडियो जो है हम प्रोवाइड कराएंगे। तो इसी सीरीज़ में देखो पार्ट एट नाइन हो चुके हैं। नेक्स्ट पार्ट में हम लोग देखेंगे ठोसों के गुण को। तो क्लास ट्वेल्व के चैप्टर वन जो ठोस अवस्था है उसका वीडियो सीरीज़ पूरा लेक्चर जो है स्टार्टिंग से हमारे यूट्यूब चैनल पर उपलब्ध है। जो भी विद्यार्थी अभी तक वो नहीं देखे हैं वो हमारे चैनल पर विजिट कर देख सकते हैं। आज के इस वीडियो सेशन में हम बात करने वाले हैं ठोसों के गुण के बारे में। ठोस कौन-कौन से गुण प्रदर्शित करते हैं वो हमारा आज का यहाँ पे टॉपिक रहने वाला है। क्लियर है? बहुत ही इंपॉर्टेंट है यह भी। इसमें कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक आपके एग्जाम में हमेशा पूछे जाते हैं, जनरली वो एग्जाम में आते हैं, बोर्ड एग्जाम में, ठीक है ना। चलो तो स्टार्ट करते हैं। ठोसों के गुण आखिर किस किस तरह से होते हैं, कौन कौन से गुण प्रदर्शित करते हैं, तो इस सीरीज में जानते हैं। देखो, ठोस जो हैं विद्युतीय और चुंबकीय दोनों प्रकार के गुण जो हैं प्रदर्शित करते हैं। ठोसों में विद्युतीय और चुंबकीय दोनों प्रकार के गुण पाए जाते हैं। ठोसों में विद्युत धारा के प्रवाह के संबंध में जो गुण की व्याख्या की जाती है या उसका अध्ययन किया जाता है उसे ही विद्युतीय गुण कहते हैं। सीधा सिंपल, यदि कोई ठोस है उसमें विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है, विद्युत धारा किस तरह से प्रवाहित हो रही है उसको समझने या उसका अध्ययन करना ही विद्युतीय गुण का अध्ययन करना कहलाता है। विद्युतीय गुण के आधार पर ठोस जो है वो तीन प्रकार के होते हैं। समझना है आपको, विद्युतीय गुण के आधार पर ठोस को वर्गीकृत कर दिया गया और वो तीन प्रकार के होते हैं। कौन कौन से होते हैं, तो यहीं से जो है मेन टॉपिक स्टार्ट होता है। तो ठोसों के विद्युतीय गुण के आधार पर ठोसों को तीन भाग में विभाजित किया गया है। आपको दिख रहे हैं, आप देखो, पहला है चालक जिसको सुचालक भी कहते हैं, कंडक्टर कहा जाता है। दूसरा है अचालक, कुचालक या इंसुलेटर, और थर्ड है अर्धचालक जिसको सेमीकंडक्टर कहते हैं। ठीक है, तो इंग्लिश में भी आप सभी को नाम जरूर याद रखना है यहाँ पे, चालक, अचालक और अर्धचालक। क्लियर हो गया। वन बाय वन सभी को हम लोग यहाँ डिस्कस करेंगे, समझेंगे। बहुत लोगों को पता ही है ये चीज़, इतना कॉम्प्लिकेटेड नहीं होने वाला है, बस एक लेक्चर देख के आपको इसको, इस टॉपिक को ख़त्म कर लेना है, ठीक है ना। तो ये बहुत क्योंकि सिंपल टॉपिक है। अब चालक या सुचालक या कंडक्टर किसको कहते हैं, तो ये सभी को पता है कि भाई ऐसे पदार्थ या ऐसे ठोस जिसमें विद्युत धारा का चालन होता है, जो अपने में से इलेक्ट्रॉन को गमन करने देते हैं। समझना है बात को, विद्युत धारा का चालन होता है मतलब इलेक्ट्रॉन उसमें गमन कर सकता है, इलेक्ट्रॉन जा सकता है, प्रवाहित हो सकता है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन प्रवाहित होता है तभी तो धारा बहती है।
ठीक है, तो वे पदार्थ या ठोस जो विद्युत धारा का चालन करते हैं उसे चालक कहते हैं, उसे ही सुचालक कहते हैं या कंडक्टर कहते हैं। क्लियर हो गया। अब ये दो प्रकार के होते हैं। वैसे उदाहरण के रूप में अगर देखा जाए तो दो प्रकार के होते हैं। एक तो धात्विक, मतलब सभी की सभी जो धातुएं हैं, और ग्रेफाइट, ध्यान रखना है ग्रेफाइट जो एक अपवाद है, है ना, लेकिन ये भी क्या करता है, विद्युत धारा का चालन करता है। तो धात्विक और दूसरा होता है विद्युत अपघटनी। अब विद्युत अपघटनी जो भी पिघले हुए होते हैं या विलयन के रूप में होते हैं, है ना, जैसे हो गया क्या, sodium chloride, potassium chloride, K O H, potassium hydroxide, sodium hydroxide, H two S O four, sulphuric अम्ल, ये सब इसके उदाहरण हैं। तो विद्युत अपघटनी और धात्विक दो प्रकार से इसको हम लोग बांट सकते हैं या दोनों उदाहरण है कह सकते हैं। ठीक है, तो उदाहरण के रूप में आपको क्या लिखना है, सभी धातुएं लिख सकते हो, जो भी धातु है, कॉपर हो गया, एल्यूमिनियम हो गया, हो गया, और फेरस हो गए, है ना, ये सब जो भी जितने भी धातु हैं वो तो सुचालक होते ही हैं, साथ ही साथ ग्रेफाइट भी सुचालक होता है। और विद्युत अपघटनी में आपको पिघली या विलयन अवस्था में जो भी विद्युत धारा का चालन करते हैं उसे ही विद्युत अपघटनी के अंदर रखेंगे। तो sodium chloride, potassium chloride, sodium hydroxide, ये सब इसके उदाहरण हैं। ठीक है, उदाहरण लिख पाओगे, है ना। इनकी जो चालकता है, चालकता का मान दस की घात चार से दस की घात सात प्रति ओम प्रति मीटर होता है। ये भी आपको अच्छे से समझ लेना है। ठीक है, तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ कुछ नहीं, उदाहरण और परिभाषा है। बहुत ज़्यादा आपको उदाहरण और परिभाषा हमेशा याद रखना है, अभी बस के लिए नहीं, अपने नॉलेज के लिए भी, क्योंकि आप एक साइंस के स्टूडेंट हो तो इन चीज़ों के बारे में तो बेसिक पता होना ही चाहिए। ठीक है ना, चलो आगे चलें। अचालक, कुचालक या विद्युत रोधी किसे कहते हैं? तो नाम से ही स्पष्ट है, ऐसे ठोस जिनमें से विद्युत का प्रवाह नहीं होता, विद्युत धारा उसमें से नहीं बह सकती, मतलब उनके लिए जो विद्युत धारा बहने के लिए जो वो जो उत्तरदायी है वो है क्या, इलेक्ट्रॉन। तो इलेक्ट्रॉन को ये अपने में से गमन होने नहीं देते, उसे ही क्या कहते हैं, अचालक या विद्युत रोधी या कुचालक कहते हैं, जिसे इंसुलेटर के नाम से जाना जाता है। इनकी चालकता का मान दस की घात ऋण बीस से दस की घात ऋण दस प्रति ओम प्रति मीटर होता है। उदाहरण के रूप में देखें तो रबर, प्लास्टिक, लकड़ी आदि ये सब अचालक, कुचालक या विद्युत रोधी हैं। क्लियर हुआ यहाँ तक? तो उदाहरण और परिभाषा ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सभी को याद रखना है। अर्धचालक देख लेते हैं। अर्धचालक जिसको सेमीकंडक्टर कहते हैं, ऐसे ठोस जो साधारण ताप पर विद्युत रोधी की भांति व्यवहार करते हैं, किंतु ताप बढ़ाने पर चालकों की भांति व्यवहार करते हैं, अर्धचालक कहलाते हैं। ठीक है, इसे भी समझ लो अच्छे से। ये एक तरह के ऐसे ठोस होते हैं, अर्धचालक जो है ऐसे ठोस होते हैं जो सामान्य अवस्था पर, सामान्य ताप पर विद्युत रोधी की भांति व्यवहार करते हैं, लेकिन जैसे जैसे आप ताप बढ़ाओगे, ताप इंक्रीज करोगे, टेम्परेचर बढ़ा दोगे, तो वो चालक की भांति व्यवहार करने लग जाते हैं। मतलब पहले उसमें से इलेक्ट्रॉन नहीं जाता, लेकिन जैसे ही उसमें आप टेम्परेचर बढ़ाते हो, ताप जो है बढ़ा देते हो, तो उसमें इलेक्ट्रॉन जो है गमन करने लगता है, इलेक्ट्रॉन प्रवाहित होने लगता है। इलेक्ट्रॉन प्रवाहित होने के कारण विद्युत धारा भी बहने लगती है। तो इसे क्या कहते हैं, अर्धचालक कहते हैं। इसके उदाहरण जो है दोनों बहुत फेमस हैं, याद रखना, सिलिकॉन और जर्मेनियम। यहाँ मैं संकेत लिखा हूँ सिलिकॉन और जर्मेनियम का, है ना, तो ये सिलिकॉन है, ये जर्मेनियम है। क्लियर, समझ आ गया। अर्धचालक के बारे में और थोड़ा जान लेते हैं। देखो अर्धचालक जो है शून्य केल्विन पर कुचालक किंतु ताप बढ़ाने पर सुचालक की भांति व्यवहार करते हैं। समझ रहे हो ना, शून्य केल्विन पर कुचालक रहता है, लेकिन जैसे जैसे ताप उसको बढ़ाओगे, ताप बढ़ाओगे, वो सुचालक की भांति व्यवहार करने लग जाता है। इनकी चालकता का मान जो है दस की घात ऋण छः से दस की घात चार प्रति ओम प्रति मीटर होता है। अर्धचालक जो है दो प्रकार के होते हैं, एक होता है आंतरिक अर्धचालक जिसको शुद्ध अर्धचालक या निज अर्धचालक भी कहते हैं, दूसरा है अशुद्ध अर्धचालक जिसको बाह्य अर्धचालक भी कहते हैं। वन बाय वन दोनों को देखने वाले हम लोग, ये एग्जाम में आ चुका है भाई। देखो इसी के अंतर्गत आता है एन टाइप और पी टाइप, है ना, एन टाइप अर्धचालक और पी टाइप अर्धचालक। तो ये एग्जाम में पूछा है, अच्छे से इसको समझना, क्योंकि समझ लिए ना तो आप भूल नहीं सकते हैं ना। तो निज अर्धचालक को पहले देख लेते हैं। निज अर्धचालक जिसको आंतरिक अर्धचालक भी कहते हैं या शुद्ध अर्धचालक भी कह सकते हैं, इंग्लिश में इसे इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर कहते हैं। ठीक है, इसको समझते हैं। देखो विशुद्ध या अशुद्धि रहित अर्धचालकों को आंतरिक अर्धचालक कहते हैं। मतलब ऐसे अर्धचालक जो शुद्ध अवस्था में होते हैं और अपने शुद्ध रूप में होने के कारण ही अर्धचालक की भांति व्यवहार करते हैं, उसे ही आंतरिक अर्धचालक कहते हैं। समझ हो गया? ठीक है, आया सभी लोगों को? तो आंतरिक अर्धचालक शुद्ध अर्धचालक किसको कहेंगे? मतलब जिसमें कोई अशुद्धि नहीं होगा, लेकिन उसमें अपने आंतरिक गुण के कारण वो अर्धचालक की भांति व्यवहार करते हैं, इसलिए इसको आंतरिक अर्धचालक भी कहते हैं। उसमें कोई अशुद्धि नहीं मिलाना है। ठीक है, एक कोई पदार्थ है, एक कोई पदार्थ रखा हुआ है, ठोस पदार्थ रखा हुआ है, और उसमें अपने खुद के प्रॉपर्टी के कारण, खुद के गुण के कारण यदि वो एक अर्धचालक या सेमीकंडक्टर की भांति व्यवहार करता है, तब ऐसे अर्धचालक को ही निज अर्धचालक, नैज अर्धचालक, आंतरिक अर्धचालक या शुद्ध अर्धचालक कहते हैं। क्लियर हो गया? ठीक है, अब ध्यान से देखो, ये जो शुद्ध अर्धचालक होते हैं वो क्या होते हैं? तो सिलिकॉन तथा जर्मेनियम के बने होते हैं, जिसमें वर्ग चौदह के बाह्य कोश में, देखो वर्ग चौदह है, वर्ग चौदह जानते हो ना सभी, पीरियोडिक टेबल तो पढ़ के आओ। वर्ग चौदह के बाह्य कोश में चार इलेक्ट्रॉन होते हैं, क्योंकि वर्ग चौदह है मतलब उसका इलेक्ट्रॉनिक, सामान्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दो, आठ और चार ही होगा। ठीक है, मतलब लास्ट में बाह्य कक्षक में चार इलेक्ट्रॉन आएगा, इसलिए क्या कह रहे हैं, बाह्य कोश में चार इलेक्ट्रॉन उपस्थित होते हैं जो सहसंयोजी बंध द्वारा जुड़े होते हैं।
अतः शून्य केल्विन ताप पर वो क्या होते हैं, कुचालक होते हैं। ध्यान से समझना इस चीज को, ठीक है। चौदह वर्ग के जो बाह्य कोश में चार इलेक्ट्रॉन उपस्थित होते हैं और वो कैसे जुड़े होते हैं, सहसंयोजी बंध द्वारा जुड़े होते हैं। अतः शून्य केल्विन पर वो क्या होते हैं, कुचालक होते हैं। जैसे ही आप उसमें तापीय ऊर्जा दोगे, उसे गर्म कर दोगे या टेम्परेचर बढ़ा दोगे, उनके सहसंयोजक बंध क्या हो जाते हैं, टूट जाते हैं। उनके सहसंयोजक बंध टूट जाते हैं तथा इलेक्ट्रॉन निकल जाता है, मुक्त हो जाता है और इलेक्ट्रॉन इधर उधर गमन करने के लिए तैयार रहता है ना। तो इलेक्ट्रॉन जो है निकल के निम्न ऊर्जा स्तर से जंप करके उच्च ऊर्जा स्तर में चले जाता है। इस तरह से इलेक्ट्रॉन में गति आ जाती है, है ना। और जब इलेक्ट्रॉन गति करता है तो यही तो विद्युत धारा के बहने के लिए उत्तरदायी होता है, ये भी हमें पता है। तो इलेक्ट्रॉन जब गति कर रहा है मतलब उसमें विद्युत धारा प्रवाहित होने लगती है। तो ये पूरा कॉन्सेप्ट समझ आया क्या सभी लोगों को? तो सिलिकॉन या जर्मेनियम लोगे जो वर्ग चौदह में आते हैं, उसके बाह्यतम कोश में चार इलेक्ट्रॉन होते हैं और वो सहसंयोजी बंध द्वारा जुड़े होते हैं। जैसे ही आप उसमें ऊर्जा दोगे या तापीय ऊर्जा दोगे या टेम्परेचर बढ़ाओगे, कैसे भी करके आपको ताप को इंक्रीज करना है, ताप या टेम्परेचर को इंक्रीज करना है। जैसे आपने टेम्परेचर बढ़ा दिया तो क्या होगा, उसके जो सहसंयोजक बंध है वो टूट जाते हैं और टूटने के बाद क्या होते हैं, अब उच्च ऊर्जा स्तर में जंप कर जाते हैं, चले जाते हैं, जिसके कारण इलेक्ट्रॉन गति में हो जाते हैं और विद्युत धारा बहने लगती है। क्लियर हो गया? आगे देखते हैं। इस प्रकार के अर्धचालक, इस प्रकार के अर्धचालक में इसके आंतरिक गुण के कारण विद्युत का चालन होता है, इसलिए इसे निज या आंतरिक अर्धचालक कहते हैं। ये बात तो मैं पहले भी आप लोगों को समझा चुका हूँ, ठीक है। तो क्लियर हुआ, यहाँ तक समझ आ गया पूरा। आगे चलें तो निज अर्धचालक अच्छे से समझ आ गया सभी लोगों को, है ना। अब दूसरा जो अर्धचालक था वो है क्या, बाह्य अर्धचालक, जिसको अशुद्ध अर्धचालक या डोपिंग अर्धचालक कहते हैं। तो ध्यान देना बच्चों, ये डोपिंग किसे कहते हैं ये आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है ना, बोर्ड एग्जाम में पूछा जा चुका है। पिछले साल के जो क्वेश्चन है देखोगे ना, पिछले पाँच छः साल वाला जो आपको मिलता है क्वेश्चन बैंक, उसको आप देखोगे तो पता चलेगा कि हाँ डोपिंग के बारे में क्वेश्चन तो आया है, ठीक है। तो अशुद्ध या बाह्य अर्धचालक या डोपिंग अर्धचालक को क्या कहते हैं, एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर, ठीक है। एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर क्या होता है इसे समझते हैं। तो अशुद्धि युक्त, जैसा नाम है वैसे ही इसका क्या रहेगा, काम रहेगा बेटा। अशुद्धि युक्त अर्धचालकों को बाह्य अर्धचालक कहते हैं। मतलब ऐसे अर्धचालक जिनमें कुछ अशुद्धियां मिलाने पर वो अर्धचालक की भांति व्यवहार करते हैं। जब उसमें अशुद्धि नहीं मिलाओगे तो अर्धचालक की भांति व्यवहार नहीं करेंगे। समझ आ रहा बात? तो अशुद्धि युक्त अर्धचालकों को बाह्य अर्धचालक कहते हैं। यदि आप शुद्ध अर्धचालक में कुछ त्रिसंयोजी या पंच संयोजी परमाणु की अशुद्धियां मिला देते हो तब इसे ही डोपिंग कहा जाता है। तो देखो डोपिंग की परिभाषा बता देता हूं।
शुद्ध अर्धचालक में कुछ त्रिसंयोजी या पंचसंयोजी, कुछ भी अशुद्धि आपको मिलाना है तो कुछ परमाणुओं की अशुद्धियां मिलाने की प्रक्रिया को ही डोपिंग कहते हैं। तो डोपिंग क्या होता है अच्छे से समझ आ गया, फिर से सुन लो। शुद्ध अर्धचालक में कुछ परमाणुओं की अशुद्धियां मिलाने की प्रक्रिया को ही डोपिंग कहते हैं। यह जो है दो प्रकार के होते हैं, अशुद्ध या बाह्य अर्धचालक या डोपिंग अर्धचालक जो हैं दो प्रकार के होते हैं, जिसमें पहला है ऋणात्मक प्रकार या दाता प्रकार, दूसरा है धनात्मक प्रकार या ग्राही प्रकार, जिसको एन टाइप भी कहते हैं। देखो ऋणात्मक प्रकार को क्या कहते हैं, एन टाइप कहते हैं। एन टाइप मतलब निगेटिव टाइप, ठीक है, निगेटिव ऋणात्मक प्रकार, समझ आ रहा है बात, एन फॉर निगेटिव, क्लियर है ना। इसलिए एन टाइप और P type, P for positive होता है। तो ये ऐसे पूछा है पेपर में, एन टाइप और पी टाइप अर्धचालक क्या होता है, इनमें अंतर लिखो, है ना, ऐसा आता है एग्जाम में, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो एन टाइप का मतलब समझ आ गया, ऋणात्मक या निगेटिव टाइप, ठीक है। ये दाता अर्धचालक भी कहते हैं इसे, है ना। ये क्या होता है इसको अच्छे से समझ लेते हैं। जब भी देखो ये क्योंकि अशुद्ध अर्धचालक है, डोपिंग अर्धचालक मतलब कुछ तो अशुद्धियां मिलानी पड़ेगी, है ना। तो देखो ऋणात्मक प्रकार या दाता अर्धचालक को देखते हैं, जब शुद्ध जर्मेनियम या सिलिकॉन में पंच संयोजी परमाणु, अब पंच संयोजी परमाणु कहाँ से मिलेंगे, तो वर्ग पंद्रह से मिलेंगे। क्यों मिलेंगे वर्ग पंद्रह से? क्योंकि वर्ग पंद्रह में जो तत्व होते हैं उसके बाह्यतम कोश में पांच इलेक्ट्रॉन होते हैं, इसलिए कह रहा हूँ इस ऐसे जो भी आपको तत्व लेने हैं उसके ऐसे परमाणु लेने हैं जिनकी संयोजकता पाँच होती है। तो वर्ग पंद्रह में जब जाओगे तो वर्ग पंद्रह का सामान्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दो आठ और पाँच होगा ना, दो आठ दस हो गया और पाँच पंद्रह, तो पाँच बाह्यतम कोश में आ रहा है, संयोजकता कितनी है, पाँच है। तो जब शुद्ध जर्मेनियम और सिलिकॉन में पंच संयोजी परमाणु की अशुद्धियां मिलाई जाती है, पंच संयोजी परमाणु कहाँ से मिलेगा, वर्ग पंद्रह से मिलेगा, ठीक है, जैसे फास्फोरस हो गया, है ना, इंडियम हो गया, ये सब मिलाते हैं, ऐसे अशुद्धियाँ मिलाते हैं, तब एन टाइप अर्धचालक प्राप्त होता है। मतलब अगर आपको एन टाइप अर्धचालक बनाना है, ऋणात्मक प्रकार अर्धचालक बनाना है, तो आप शुद्ध जर्मेनियम या सिलिकॉन ले लो और उसमें पंच संयोजी परमाणु मतलब वर्ग पंद्रह के कोई भी तत्व के परमाणु को क्या कर दो, उस अशुद्धि के रूप में मिला दो उसे, ठीक है। तब क्या हो जाएगा, तब जो अर्धचालक बन के तैयार होगा उसे ही ऋणात्मक प्रकार या दाता अर्धचालक या एन टाइप अर्धचालक कहते हैं। इसमें धारा का प्रवाह जो है मुक्त इलेक्ट्रॉन के रूप में होता है। मतलब धारा प्रवाह कैसे होता है, इलेक्ट्रिसिटी वहाँ कैसे जनरेट होती है, उसके लिए कौन उत्तरदायी होता है, तो इलेक्ट्रॉन होता है, मुक्त इलेक्ट्रॉन से होता है। इसमें धारा का प्रवाह मुक्त इलेक्ट्रॉन से होता है। इसे इलेक्ट्रॉन दाता अशुद्धि भी कहते हैं। इसको क्या कहते हैं, इलेक्ट्रॉन दाता अशुद्धि भी कहते हैं, क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन देते हैं इसलिए इसको इलेक्ट्रॉन दाता अशुद्धि भी कहते हैं। इसे दाता अर्धचालक भी इसी नाम से जाना जाता है, ठीक है। इसमें क्या होता है, धारा का प्रवाह जो है उसके लिए उत्तरदायी होता है कौन, उत्तरदायी होता है मुक्त इलेक्ट्रॉन। इलेक्ट्रॉन इसके लिए उत्तरदायी होता है, ठीक है। ये इलेक्ट्रॉन जो है देता है, डोनेट करता है, इसलिए इसको क्या कहेंगे, ऋणात्मक प्रकार या दाता अर्धचालक कहा जाता है। ये बात समझ आ गया, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, दूसरा जो प्रकार होता है वो होता है धनात्मक प्रकार या ग्राही अर्धचालक, जिसको P type, P for positive, ठीक है, धनात्मक प्रकार कह रहा हूँ ना, तो पी टाइप या एक्सेप्टर सेमीकंडक्टर कहते हैं। अभी क्या होता है, जो जब भी शुद्ध जर्मेनियम या सिलिकॉन में त्रिसंयोजी परमाणु, ध्यान रखना है वहां क्या था, पंच संयोजी, ठीक है, यहाँ याद रखना है त्रिसंयोजी। जब धनात्मक या पी टाइप की बात कर रहा हूँ तो वहाँ त्रिसंयोजी परमाणु है ना, बोरान हो गया जैसे वर्ग तेरह में जो आते हैं ना, समझ आ रहा है, इंडियम हो गया जैसे, ठीक है, जो भी मतलब वर्ग तेरह में आते हैं, वर्ग तेरह वाले जो भी तत्व हैं उनको लेना है। तो त्रिसंयोजी परमाणु वो होंगे जिनके बाह्य कोश में तीन इलेक्ट्रॉन रहता है, है ना। अब वर्ग तेरह वाले जो तत्व हैं उनको ले सकते हैं, उनके परमाणु को जब आप मिलाते हो शुद्धि के रूप में, तब जो अर्धचालक बन के तैयार होता है उसे ही पी टाइप अर्धचालक कहते हैं। इसमें धारा का जो प्रवाह होता है, धारा का प्रवाह होल या रिक्ति से होता है। कैसा होता है, होल या रिक्ति के रूप में होता है। वहाँ धारा का प्रवाह किसके लिए होता था, मतलब किस, कौन उत्तरदायी होता था, होता था धारा के प्रवाह के लिए, इलेक्ट्रॉन होता था। लेकिन यहाँ क्या होगा, होल या रिक्ति जो है धारा के प्रवाह के लिए उत्तरदायी होगा, ठीक है। अब जो इलेक्ट्रॉन रहते हैं उसको ये ग्रहण करता है, वो क्या करता था, इलेक्ट्रॉन देता था, इसलिए उसको दाता कहते थे, और ये क्योंकि ग्रहण करता है इसलिए इसको, इस टाइप के अर्धचालक को ग्राही अशुद्धि या ग्राही अर्धचालक भी कहा जाता है। ये एक्सेप्टर है, एक्सेप्ट करता है इलेक्ट्रॉन को, ठीक है। तो इतना चीज समझ आ गया। अब इतना यदि आप एन टाइप और पी टाइप अच्छे से समझ गए हैं, क्लियर है। कई बच्चों को यहाँ पे डाउट होता है पंच संयोजी त्रिसंयोजी में, तो उनके लिए मैंने स्पष्ट लिख दिया है कि पंच संयोजी वर्ग पंद्रह वाले जो तत्व हैं वो आएंगे और त्रिसंयोजी में वर्ग तेरह वाले आएंगे, ठीक है ना, समझ आ गया, बन जाएगा। चलो अब इसमें अगर एक प्रश्न जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है वो है क्या, एन टाइप तथा पी टाइप अर्धचालक में प्रमुख अंतर लिखिए। आपको क्या करना है, एन टाइप अर्धचालक और पी टाइप अर्धचालक के बारे में जो मैं पढ़ाया हूं उसको देखते हुए आपको अंतर बनाने, कम से कम चार अंतर तो आप आराम से बना सकते हो, उम्मीद करता हूं। इसलिए मैं कह रहा हूं कि मैंने इस पास यहाँ प्रश्न लिख दिया है, आपको उसके आंसर बनाने, चार अंतर आराम से बना सकते हो बेटा, सभी बना सकते हो चार अंतर, ठीक है ना।
नेक्स्ट देखें, नेक्स्ट एक क्वेश्चन और बहुत इंपॉर्टेंट बनता है, वो क्या है, डोपिंग किसे कहते हैं। ये भी आप बहुत आसानी से बना सकते हो, डोपिंग क्या होता है, किसे कहते हैं। क्लियर हो गया? तो यहाँ तक पूरा स्पष्ट है आप लोगों को क्या? आगे चले, हाँ आगे देखते हैं विद्युतीय गुणों की व्याख्या। अब जो हमको पता चल गया कि जो ठोस होते हैं वो दो तरह के गुण दर्शाते हैं, विद्युतीय गुण और चुंबकीय गुण। लेकिन हम आज के इस सेशन में बात कर रहे हैं सिर्फ और सिर्फ विद्युतीय गुण की। चुंबकीय गुण जो है हमारे नेक्स्ट वीडियो में आपको मिलेगा। वहाँ ये आखिरी टॉपिक चल रहा है हमारे, ये यूनिट जो चल रहा था ना उसका आखिरी टॉपिक चल रहा है, बस एक दो लेक्चर और आने वाले हैं, फिर ये पूरा चैप्टर कंप्लीट, पूरा जीरो से लेकर लास्ट तक एकदम, ठीक है, शुरू से आखिरी तक देख लो। फिर मैं क्वेश्चन आंसर देने वाला हूँ आपको, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर रहने वाला है वो, जो बोर्ड एग्जाम में आए हूँ क्वेश्चन का कलेक्शन है मेरे पास, मैं वो सारे क्वेश्चन दूंगा, उसे बाहर क्वेश्चन आने की तो सवाल ही नहीं उठते। अगर आप उतने का प्रैक्टिस करके जाते हो तो बोर्ड में जो भी क्वेश्चन पूछे आप आराम से अटेम्प्ट करके आते हो, ठीक है, विथ हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी, आपको पूरे में पूरे मार्क्स मिलने के चांस भी बनते हैं। तो देखो पूरा थ्योरी पढ़ाने के बाद में हमेशा से हमारा यही इंटेंशन रहता है कि हमारी स्ट्रेटजी भी यही रहती है कि हम आपको वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी प्रोवाइड करें जिससे आप प्रैक्टिस भी कर पाओ, ठीक है ना। तो प्रैक्टिस करो, पहले एक बार थ्योरी अच्छे से पढ़ लिए, पढ़ने के एक बार पढ़ लिए, एक बार समझ नहीं आया, दो बार पढ़ लिए, दो बार पढ़ने के बाद आपने क्वेश्चन लगाना चालू कर दिया। क्वेश्चन जैसे ही अटेम्प्ट करोगे, बहुत लोग गड़बड़ करते हैं यहीं कि क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं करते, फिर जाके एग्जाम में उनको आइडिया ही नहीं रहता क्या लिखना है, कैसे लिखना है, कितना टाइम देना है किस क्वेश्चन को, तो वहाँ प्रॉब्लम हो जाता है, ठीक है। तो क्वेश्चन बोर्ड परीक्षा के अकॉर्डिंग ही मैंने सेलेक्ट करके रखा है, वो कलेक्शन हमारे पास, और वो क्वेश्चन सभी लोगों को अटेम्प्ट करना है। एक नेक्स्ट एक दो वीडियो लेक्चर में मैं आप वो क्वेश्चन जो है आपके सामने डिस्कस करूँगा, ठीक है ना। चलो तो आगे देख लेते हैं। तो विद्युतीय गुणों की व्याख्या जो है वो चालकता का band sidhant या बैंड थ्योरी ऑफ कंडक्शन क्या होता है इसको समझते हैं। मतलब विद्युतीय गुणों की व्याख्या करने के लिए आपको चालकता का band sidhant समझना पड़ेगा। बैंड थ्योरी ऑफ कंडक्शन क्या होता है ये भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बैंड थ्योरी या चालकता का band sidhant या band sidhant बस बोलेगा तो भी ठीक है ना। अब इसमें देख लेते हैं, इस सिद्धांत के अनुसार जितने परमाणु कक्षक आपस में मिलते हैं उतने ही अणु कक्षक का निर्माण होता है। मतलब जो परमाणु मिल मिल के मिल मिल के क्या बना लेंगे, अणु बना लेंगे, है ना। जब बहुत सारे परमाणु कक्षक आपस में मिलते हैं तो उतनी ही अधिक संख्या में अणु कक्षकों का निर्माण होता है, और इस अणु कक्षकों की ऊर्जाओं में बहुत अंतर जो है बहुत कम होता है। ये परस्पर मिलकर क्या करते हैं, एक बैंड का निर्माण करते हैं, इसे ही band sidhant कहते हैं। समझ आ रहा बात, ये band sidhant क्या है? तो बैंड मतलब क्या हुआ, क्लियर हुआ? ये जो परमाणु कक्षक है वो मिल मिल के अणु कक्षक बनाएंगे। बहुत सारे जब परमाणु कक्षक मिल जाएंगे तो उतना ही ज़्यादा अणु कक्षक का निर्माण होता है, और ये अणु कक्षक की ऊर्जाओं में जो है अंतर ज़्यादा नहीं होता। अणु कक्षक की ऊर्जाओं में जो है अंतर ज़्यादा नहीं होता, मतलब स्तर जो है जितने लेवल रहेंगे, अलग अलग लेवल में अलग अलग इलेक्ट्रॉन रहेंगे, सबको पता है ना।
तो वो जो है लेवल बनाते हैं, एक स्तर बनाते हैं, ठीक है, उनमें ज़्यादा अंतर नहीं होता है। अंतर क्या होता है, बहुत कम होता है। ये मिलकर एक बैंड का निर्माण करते हैं। आगे समझेंगे इसको अच्छे से, डायग्राम के हेल्प से आपको समझाऊंगा। इसे band sidhant कहते हैं, ठीक है। अब ये बैंड बनाते हैं तो दो तरह के बैंड आपको दिखेंगे, एक निम्न ऊर्जा स्तर रहेगा और एक क्या रहेगा, ऊर्जा उच्च ऊर्जा स्तर रहेगा, ठीक है। निम्न रहेगा लोअर और एक रहेगा क्या, हायर। तो निम्न ऊर्जा स्तर वाले बैंड को संयोजकता बैंड कहते हैं। ध्यान समझना, डायग्राम में और, और मैं डिस्कस करूंगा। आपको बस ये समझना है कि जो नीचे रहेगा, नीचे ऊर्जा स्तर रहेगा, ऊर्जा स्तर अलग अलग रहता है और ज़्यादा अंतर नहीं होता, बोला ना। तो मान लो ये ऊर्जा स्तर है एक परमाणु का, हाँ भाई परमाणु मिल मिल के अणु कक्षक बना लिया, और ये एक ऊर्जा स्तर है, ये निम्न नीचे है तो निम्न और ऊपर में है तो उसको उच्च ऊर्जा स्तर कहते हैं। तो ये निम्न ऊर्जा स्तर है और ये क्या है, उच्च ऊर्जा स्तर है। तो देखो जो निम्न ऊर्जा स्तर वाले बैंड रहते हैं, ये बैंड जैसा रहता है ना, डब्बे बॉक्स जैसा बना सकते हो। तो निम्न ऊर्जा स्तर वाला जो बैंड रहता है उसे हम लोग कहते हैं संयोजकता बैंड, वैलेंस बैंड, इसलिए इसको वीबी नाम से जानते हैं, समझना, वैलेंस बैंड या संयोजकता बैंड कहते हैं। जबकि जो उच्च ऊर्जा स्तर वाला बैंड रहता है उसको कंडक्शन बैंड या चालन बैंड कहते हैं, सीबी कहते हैं या चालन बैंड कहा जाता है, ठीक है। और ये जो कंडक्शन बैंड, वैलेंस बैंड और कंडक्शन बैंड के बीच जो अंतर होता है, ये कह सकते हैं ये डिस्टेंस होता है, ये गैप होता है, है ना। ये गैप दिख रहा है आप लोगों को सभी को, ये है गैप, ठीक है। इसे वर्जित ऊर्जा अंतराल कहते हैं। ये जो गैप दिख रहा है ना, ये उसे ही क्या कहते हैं, वर्जित ऊर्जा अंतराल कहते हैं। ये अंतराल है एक तरह का, है ना। तो देखो मैं आपको और चित्र में अच्छे से बता देता हूँ। इस तरह से बैंड बनता है, नीचे जो निम्न ऊर्जा स्तर जो रहता है उसे क्या कहते हैं हम लोग, निम्न ऊर्जा स्तर रहता है उसे हम लोग कहते हैं संयोजकता band, V B valence band, English में इसका नाम है संयोजकता बैंड को वैलेंस बैंड कहते हैं, इसलिए वी बी से दर्शाते हैं। जबकि जो उच्च ऊर्जा स्तर रहता है उसको चालन बैंड कहते हैं, कंडक्शन बैंड के नाम से दर्शाते हैं। दोनों के बीच जो जगह खाली रहता है, अंतराल जो रहता है, उसे वर्जित ऊर्जा अंतराल कहते हैं, डेल ई से दर्शाते हैं। यहाँ तक क्लियर हो गया सभी लोगों को, ठीक है, अच्छे से बातें समझ आ गई। और जब कोई इलेक्ट्रॉन वर्जित ऊर्जा अंतराल को पार करके, ध्यान से समझना है, जब कोई इलेक्ट्रॉन जो है, सब इलेक्ट्रॉन संयोजकता बैंड में रहते हैं, वो क्या करते हैं, वर्जित ऊर्जा अंतराल को पार करके चालन बैंड में, संयोजकता बैंड से कहाँ जाएंगे, चालन बैंड में प्रवेश करता है, तो उस पदार्थ में विद्युत का चालन होने लगता है। सिंपल, बहुत ही सिंपल। अगर आपको विद्युत गुण को समझना है वो भी चालकता बैंड के सिद्धांत पर, तो समझ गए दो तरह के बैंड होते हैं। नीचे वाले को क्या कह दिया हम लोगों ने, संयोजकता बैंड कह दिया, ऊपर वाले को चालन बैंड कह दिया। संयोजकता बैंड में जो इलेक्ट्रॉन है वो वर्जित ऊर्जा अंतराल, दो जो अंतराल रहता है, गैप रहता है, उसको पार करके यदि वो चालन बैंड में चले जाता है, ये चित्र दिख रहा है, मान लो यहाँ पे आपके पास कोई इलेक्ट्रॉन है, यहाँ वो क्या हुआ, यहाँ से निकला और ये वर्जित ऊर्जा अंतराल जो ये गैप था उसको पार करके कहाँ चले गया, चालन बैंड में चले गया। तो जब ऐसा होता है तब उस पदार्थ में विद्युत का चालन होने लगता है।
यही सिंपल सा कॉन्सेप्ट था, ठीक है। अब band sidhant के आधार पर देखो हम लोग चालक, विद्युत रोधी और अर्धचालक की व्याख्या कैसे कर सकते हैं। तो देखो यदि कोई पदार्थ को मैं चालक बोल रहा हूँ, मतलब अभी मैंने समझाया ना आपको, जब कोई इलेक्ट्रॉन संयोजकता बैंड से चालन बैंड में चले जाता है तब विद्युत धारा का चालन होता है, मतलब वो सुचालक होता है। तो इसका सीधा मतलब है, मान लो ये जो अंतराल दिख रहा है, एक बार बता देता हूँ, देखो ये जो अंतराल आप लोगों को दिख रहा है, कहाँ ये, ये, ये चित्र को देखो, ये अंतराल जितना कम रहेगा, ध्यान से समझना, ये अंतराल जितना कम रहेगा उतना ही आसान होगा कि ये इलेक्ट्रॉन इसमें चला जाए, समझ रहे हो। लेकिन मान लो अगर चालन बैंड यहाँ है और यहाँ पे एक संयोजकता बैंड है, दूरी देखो, दूरी और अंतराल बहुत ज़्यादा हो गया तो इस इलेक्ट्रॉन को जाने के लिए बहुत ज़्यादा ऊर्जा चाहिए, समझ रहे हो बात को, बहुत ज़्यादा ऊर्जा चाहिए, इतना ऊर्जा मिल पाएगा तब वो इलेक्ट्रॉन जा पाएगा, नहीं तो जाएगा ही नहीं, है ना, समझ रहे हो बात को। तो देखो जो ठोस, जो ऐसे ठोस जो हम लोग उसको कुचालक, सुचालक कह रहे हैं, सॉरी सुचालक कह रहे हैं या चालक कह रहे हैं, उनमें ये जो वर्जित ऊर्जा अंतराल है कम होता है, वर्जित ऊर्जा अंतराल कम या नहीं के बराबर होता है, मतलब नहीं होता है। ये कंडक्शन बैंड और चालन बैंड दोनों क्या होते हैं, एकदम पास पास होते हैं, ताकि चुपचाप ये जो है यहाँ का इलेक्ट्रॉन जो वैलेंस बैंड है और कंडक्शन बैंड और जो वैलेंस बैंड है उसके बीच बहुत ही कम गैप रहता है। देखो वैलेंस बैंड बोल रहा हूँ मतलब ये वी बी है और ऊपर वाला क्या है सी बी। तो मान लो यहाँ इलेक्ट्रॉन है, क्योंकि गैप बहुत कम है, गैप नहीं के बराबर है या नहीं है, तो इलेक्ट्रॉन आसानी से इसमें चले जाता है। इलेक्ट्रॉन गया मतलब वो उसमें विद्युत जो है प्रवाहित होना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तभी कह रहे हैं, तभी हम लोग अगर हमें चालक को समझाने का कोशिश कोशिश करूंगा यहाँ वो band sidhant के आधार पर, तो कह सकते हैं कि चालक में जो वर्जित ऊर्जा अंतराल होता है ना, ये वर्जित ऊर्जा अंतराल जो गैप रहता है वो गैप जो है नहीं के बराबर रहता है, कह सकते हैं नहीं रहता है, कोई गैप रहता ही नहीं है। मतलब वैलेंस बैंड, ये देखो ये संयोजकता बैंड है और ये क्या है कंडक्शन बैंड, ये है चालन बैंड। तो यहाँ से इलेक्ट्रॉन निकल के चले जाता है, मतलब देखो इन दोनों के बीच में गैप ही नहीं है, तो चुपचाप क्या होता है यहाँ चले जाता है, ये ट्रांसफर होते जाता है इस तरह से, यहाँ से यहाँ बस निकल निकल के जाते रहते हैं, इस तरह से धारा जो है बहते रहती है। तो चालक में जो वर्जित ऊर्जा अंतराल है वो नगण्य होता है, जिसके कारण इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं, मुक्त इलेक्ट्रॉन जो है गति करते हैं। और इस तरह से आप band sidhant के आधार पर चालकों को समझा सकते हो, चालक या सुचालक भी कह सकते हैं। यदि इसी में देखो, यदि मैं कुचालक या विद्युत रोधी को समझाने का कोशिश करूं तो band sidhant के आधार पर आप भी बहुत आसानी से समझ सकते हो। देखो इलेक्ट्रॉन कहाँ भरा है, इलेक्ट्रॉन भरा है वैलेंस बैंड पे, जिसको हम लोग संयोजकता बैंड कहते हैं। देखो ये भरा दिख रहा है ये डब्बा, इसमें इलेक्ट्रॉन है भाई। अब वो इलेक्ट्रॉन को जाना कहाँ है, यहाँ। लेकिन मैंने कहा लेकिन ये जो गैप है वो बहुत ज़्यादा है, गैप कितना होता है, बहुत ज़्यादा होता है, जिसके कारण ये इलेक्ट्रॉन निकल के इसमें नहीं जा सकता।
वैलेंस बैंड से निकल के कंडक्शन बैंड में नहीं जा सकता, संयोजकता बैंड से चालन बैंड में नहीं जा सकता, इसलिए हम लोग कह सकते हैं कि यहाँ धारा प्रवाहित नहीं होता। तो अगर कुचालक या विद्युत रोधी को समझाएंगे तो इसमें वर्जित ऊर्जा अंतराल जो है बहुत अधिक होता है। ये गैप देख रहे हैं ना आप, ये गैप बहुत अधिक होता है, लगभग इसका मान छः इलेक्ट्रॉन वोल्ट के लगभग होता है, बहुत ज़्यादा है जो कि, है ना। और इतना ऊर्जा अगर आप दोगे तब वो पार कर पाएगा, तो इतना ऊर्जा देना वो संभव नहीं हो पाता है, जिसके कारण क्या होता है, कुचालक में विद्युत धारा प्रवाहित नहीं होती, क्योंकि इलेक्ट्रॉन वैलेंस बैंड को छोड़कर कंडक्शन बैंड में जाता ही नहीं, इलेक्ट्रॉन का चालन होता ही नहीं है। तो कुचालक या विद्युत रोधी समझ आया। नेक्स्ट चलें, और अर्धचालक में क्या होता है भाई, अर्धचालक में आप लोगों को पता है कि जैसे ही आप उसको ऊर्जा दोगे तब उसमें धारा प्रवाहित होने लगती है। मतलब ऐसा क्या होता है भाई कि आपने उसमें अगर ताप बढ़ाया तो धारा प्रवाहित होने लग गया। तो अब समझना उसको, उसमें होता ये है कि ये जो वैलेंस बैंड और कंडक्शन बैंड आप लोगों को दिख रहा है ना, वैलेंस बैंड और कंडक्शन बैंड के बीच ज़्यादा अंतर नहीं होता, होता है थोड़ा अंतर लेकिन ज़्यादा नहीं होता, थोड़ा अंतर होता है लेकिन ज़्यादा नहीं होता, जिसके कारण ये वैलेंस बैंड में जो इलेक्ट्रॉन है ना, उसको यदि थोड़ा सा ऊर्जा मिल गया तो जंप करके कहाँ चले जाता है, कूद के कंडक्शन बैंड में चले जाता है। कंडक्शन बैंड में जाता है मतलब इलेक्ट्रॉन बहना चालू हो गया, और इलेक्ट्रॉन बहना चालू हो गया मतलब विद्युत धारा प्रवाहित होना चाहिए स्टार्ट हो गया, ठीक है ना। इसीलिए कह रहे हैं कि अर्धचालक ऐसा होता है जिसमें आप सामान्य ताप पर या जीरो केल्विन ताप पर वो है कुचालक की भांति व्यवहार करता है, क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन को जाने के लिए ऊर्जा चाहिए, इलेक्ट्रॉन को ऊपर जाने के लिए ऊर्जा चाहिए, क्योंकि थोड़ा सा तो गैप है ना भाई, है ना, ये वर्जित ऊर्जा अंतराल जो है वो थोड़ा सा तो ही है, लेकिन है ना गैप तो है ना, तो जाने के लिए ऊर्जा तो चाहिए। तो ऊर्जा कैसे मिलेगा, तो तापीय ऊर्जा यदि आप दे देते हो, मतलब टेम्परेचर आप बढ़ा देते हो, इंक्रीज कर देते हो, तो इलेक्ट्रॉन जो है यहाँ वैलेंस बैंड से जंप करके कूद करके कंडक्शन बैंड में चला जाएगा, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन वहाँ से ही कहाँ चले गया, कंडक्शन बैंड में चले गया, और ये जो वर्जित ऊर्जा अंतराल है वो लगभग एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट के बराबर रहता है। समझ रहे हो बात को, एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट के बराबर रहता है ये जो वर्जित ऊर्जा अंतराल है, और वैलेंस बैंड से कंडक्शन बैंड में इलेक्ट्रॉन को जाने के लिए ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होता, ठीक है। पूरा चीज़ समझ गए अच्छे से, है ना। तो आज का क्लास कैसा लगा ज़रूर बताना, यदि वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक कर दिया करो बेटा, है ना, उससे क्या मुझे भी पता चलता है, है ना, कि किस तरह से आपको मेरी बातें जो है समझ आ रही हैं कि नहीं आ रही हैं। क्लियर हो गया। और अभी जो चार पाँच दिन तक वीडियो नहीं डला था उसके लिए कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है, है ना। आपसे ज़्यादा टेंशन मुझे है, मैं बस रिजल्ट के नाम से काफ़ी बिजी था जिसके कारण मैं वीडियो अपलोड नहीं कर पा रहा था। इन केस कभी-कभी एक दो दिन वीडियो नहीं डल पाता है तो घबराने वाली बात नहीं है, आप रिवीजन कर लिया करो, आपके पास पूरा टाइम रहता है, ठीक है ना। चलो तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। एक लास्ट बार मैं फिर से कह रहा हूँ वीडियो में कि भाई जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ना, वो सब्सक्राइब जरूर करो, अपने फ्रेंड्स तक शेयर करो, ठीक है। सब्सक्राइबर चाहिए मुझे, इनिशियली सब्सक्राइबर चाहिए ही चाहिए, क्योंकि हमारा चैनल अच्छे से अगर रन कराना है हम भी, ताकि आप लोगों को फैसिलिटी दे पाएँ कि ऑनलाइन क्लास, मैं बार बार समझा रहा हूँ आपको, प्रॉपर टाइम पे क्लास दे पाऊँ, दस बजे तो दस बजे, ग्यारह बजे तो ग्यारह बजे, है ना, वो सब की सुविधा मैं चाहता हूँ, तो कम से कम सब्सक्राइबर तो बढ़े, ठीक है। तो समझ गए ना सभी बच्चे, है ना। ये आप लोगों के लिए ही है, इसमें आ, मेरा कोई उतना फ़ायदा नहीं होने वाला है। मैं आप लोगों के लिए इतना मेहनत कर रहा हूँ, आपको बस सब्सक्राइब करना है, वो भी फ्री में, सब्सक्राइब करने के पैसे नहीं लगते, ठीक है ना। तो सब्सक्राइब करने हैं और करवाने हैं दूसरे लोगों से भी। एक और चैनल जो है उसके बारे में भी सभी लोगों को पता है शायद, उसमें भी जुड़े रहना, क्योंकि मैं उसमें करियर के रिगार्डिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देता हूँ मैं, ठीक है। अभी जो ऐसे बच्चे हैं जो मेरा वीडियो हमेशा देखते हैं, तो उनके लिए बता दूँ, अगर वो अट्ठारह साल के हो गए हैं या हो जाएंगे, है ना, अभी तो बहुत ही ज़बरदस्त वैकेंसी आने वाली है। क्योंकि अब वैकेंसी की बात क्यों कर रहे हैं सर, ऐसा मत सोचना है ना, एक बहुत ही बेस्ट वैकेंसी आने वाली है गवर्नमेंट जॉब की। वो आपको अगर अभी से प्रिपेयर करते हो और अगर अभी से जॉब लग गया तो आप सोच सकते हो आप अपनी लाइफ में क्या क्या नहीं कर सकते। वो भी एक गवर्नमेंट जॉब की बात करूँ, एकदम रिपोर्टेड, ठीक है, सेंट्रल की। अब वो गवर्नमेंट जॉब क्या है उसके बारे में डिटेल में अपने जो है दूसरे चैनल पे डालूंगा, है ना, वो वीडियो मैं प्रिपेयर कर रहा हूँ अच्छे से, स्ट्रेटजी आपको बता रहा हूँ क्या क्या होता है उसमें, कब तक उसके फॉर्म आएंगे, क्या क्या ये सब्जेक्ट पूछे जाते हैं, वो सब। तो देखो बेटा, मैं पहले ही बता दूं, आप लोग सिर्फ ट्वेल्थ पढ़ रहे हो तो ट्वेल्थ के भरोसे मत बैठो, हाँ मैं ट्वेल्थ कर रहा हूँ बस ट्वेल्थ पे ही ध्यान दूंगा, ऐसा नहीं है। आपको आगे की भी सोच के रखने हैं, समझ रहे हो ना बात को, आगे भी सोच के रखने। आपके पास बहुत टाइम है, आपके पास बहुत टाइम है, आप पूरे मतलब ये पाँच छः महीने लगातार भी ट्वेल्थ का पढ़ोगे ना तो आपके पास टाइम बहुत बच जाएगा। उस टाइम पे क्या करोगे तो उसका यूटिलाइज करो और एक सही समय में कम उम्र में एक ज़बरदस्त वैकेंसी लेके अपने घर वालों को सपोर्ट करो। आप अपनी पढ़ाई को और आगे कर सकते हो, जो चाहो वो कर सकते हो, क्योंकि आपको एक बार यदि पैसे मिलने लगे, वो भी एक गवर्नमेंट जॉब में जहां आपको कोई लिमिटेशन नहीं होता कि भाई आपको कोई टारगेट भी नहीं होता कि आपको इतना इतना काम करना है, समझ रहे हो ना बात को। इसलिए मैं वो सजेस्ट करूँगा, ज़रूर वो वीडियो देखना, है ना। नेक्स्ट जो हमारा चैनल है उसमें आने वाला है, तो उस पर मैं प्रिपेयर कर रहा हूँ। वैसे मैं जितने बच्चे ग्रुप में जुड़े हुए हैं उनको मैं तो लिंक प्रोवाइड करा दूंगा, है ना, और जो नहीं जुड़े हुए हैं वो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। हमारे जो भी अपने फ्रेंड है ना उनको भी शेयर करना बेटा, ठीक है ना। चलो तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इसके आगे हम लोग पढ़ेंगे, केमिस्ट्री की बात करें तो इसके आगे हम लोग पढ़ेंगे विद्युतीय गुण को, ठीक है। तो इस तरह से वीडियो लेक्चर जो है आपको मिलते रहेंगे, घबराने वाली बात नहीं है, सर कहाँ चले गए ऐसा ऐसा नहीं सोचना है आप लोगों को, ठीक है ना। तब तक रिवीजन कर लिया करो यदि मैं कोई वीडियो अपलोड नहीं कर पाता हूँ तो, ठीक है ना। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अच्छे से रहो, मस्त रहो।